दोस्तों, ये इंटरनेट की ज़माना है और आज के डेट में जितना ज़्यादा online earning का अपॉर्चुनिटीज़ आ रहा है उतना ही ज़्यादा ऑनलाइन स्कैम्स या फ्रॉड होने के चांसेस बढ़ रहा है। तो ऐसे में जितना डर आपको हैकिंग से लगता है उतना ही डर इन सारे पॉन्जी स्कीमों से लगना चाहिए, क्योंकि ये सारे पॉन्जी स्कीम्स क्या करते हैं, आपके पैसे लेकर लूट कर भाग जाते हैं। तो ऐसे में अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हो या फिर इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आपको होना है सावधान। डिटेल में जांच पड़ताल करने के बाद ही आपको किसी भी कंपनी के इन्वेस्टमेंट प्लान में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो आज का जो सब्जेक्ट है वीडियो का वो तो शायद से आप जानते ही होंगे क्योंकि थंबनेल आप देख चुके हो। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे jaa lifestyle के बारे में। हालांकि jaa lifestyle के बारे में इससे पहले बहुत सारे वीडियोस मैं बना चुका हूं और jaa lifestyle का क्या सच्चाई है वो आपको बता चुका हूं। लेकिन जो मेरे दोस्त इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं कि भैया आपको अगर जाननी है कि jaa lifestyle एक्चुअल में क्या है, क्या वो रियली चलने वाले हैं या फिर कितना दम है उनके बिजनेस प्लान में, तो उससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस चैनल पे है, आप जाके उसको वॉच कर सकते हो, उससे काफ़ी कुछ आप सीख सकते हो। और जो मेरे दोस्त ऑलरेडी पीवी के नाम पे इस पे पैसा इन्वेस्ट कर चुके हैं उनके लिए वीडियो नहीं है क्योंकि आप ऑलरेडी इन्वेस्ट कर चुके हैं। अभी आपको करना है इंतज़ार और jaa lifestyle जैसा जैसा चलता है वैसा वैसा आपको भी चलना पड़ेगा। लेकिन जो मेरे दोस्त अभी भी सोच रहे हैं कि jaa lifestyle में इन्वेस्ट करूं, मतलब पीवी के नाम पे जो पैसा वो ले रहा है, अब आप कमेंट बॉक्स में ये मत बोलो कि jaa lifestyle पैसा नहीं ले रहा है, नॉर्डिक पैसा ले रहा है, वो हम भली भांति जानते हैं और इसका जो सच्चाई है वो भी हम बता चुके हैं ऑलरेडी। तो दोस्तों, अगर आपको जाननी है कि पीवी आपको करानी है कि नहीं, jaa lifestyle के साथ आपको जुड़ना है कि नहीं, तो उससे रिलेटेड कुछ सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं। मैं आज के वीडियो में ये नहीं कहूंगा कि jaa lifestyle real है कि jaa lifestyle fake है। मैं अगर कहूं कि jaa lifestyle real है तो वो रियल नहीं हो जाएगा, और मैं अगर कहूं jaa lifestyle फ्रॉड है, jaa lifestyle स्कैम है, तो वो स्कैम नहीं होगा। वैसे ही आप अगर कमेंट बॉक्स में लिखते हो कि Jaa Lifestyle is the best company, Jaa Lifestyle is a big opportunity, तो मेरे भाई ऐसा लिखने से और गालियां बकने से jaa lifestyle real ये प्रूफ नहीं हो जाता है। तो अगर आपको सच में लगता है कि jaa lifestyle real कंपनी है और jaa lifestyle एक बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी आपके लिए लेके आ रहा है, तो मेरे कुछ सवाल हैं, उन सवालों का जवाब अगर आपके पास हो तो कमेंट बॉक्स में उसका जवाब ज़रूर से देना, और अगर कोई एविडेंस आपके पास हो तो वो इंस्टाग्राम में हमको डायरेक्टली आप डीएम कर सकते हो। तो आज का सवाल शुरू करते हैं। सो हे गाइस, मैं प्रसून आपका स्वागत करता हूं आपका अपना YouTube channel tech browser में। तो चलिए दोस्तों, एक डुबकी लगा लेते हैं टेक्नोलॉजी के समुंदर में।
तो दोस्तों मेरा सबसे पहला सवाल कि इनका सेटअप में इतना डिले क्यों हो रहा है। आप सोचो कि jaa lifestyle कब से अपना प्रमोशन चालू किया, प्री लॉन्चिंग पीरियड कब से चल रहा है, तो प्री लॉन्चिंग पीरियड उनका ख़त्म ही नहीं हो रहा है। शुरू में ये कहा गया कि eehhaaa जो है थर्टी लैक्स मेंबर्स मिनिमम होना चाहिए, उसके बाद यहाँ पे वो रियल एड्स को चालू करेंगे, मतलब एड्स को चालू करेंगे। वो रियल होगा कि नहीं होगा इसके बारे में कोई खुलासा नहीं किया था। खैर थर्टी लैक्स मेंबर्स इनका जल्द से जल्द कंप्लीट हो गया। उसके बाद eehhaaa अपना काम शुरू किया। ऐसा क्यों है? eehhaaa को तो अपना काम करते रहना चाहिए था, है ना, कैंपेन रेडी रखना चाहिए था। जैसे ही थर्टी लैक्स मेंबर्स चालू होता है वैसे ही उनका एड्स चालू होना चाहिए था। खैर वो नहीं हुआ। उसके बाद क्या हुआ, आप लोगों के लिए डेमो एड्स चालू किया गया। डेमो एड आप देख रहे हो, देख रहे हो और ये बता रहे थे वो कि अभी जो है सेटअप टेस्टिंग पीरियड में है और टेस्टिंग पीरियड उनका ख़त्म ही नहीं हो रहा था। खैर ये भी हम मान लेते हैं बड़ा सेटअप वो रेडी कर रहे हैं तो टेस्टिंग पीरियड में उनका टाइम लग रहा है। तो मेरे भाई मैं एक छोटा सा एग्जांपल आपको देता हूं कि व्हाट्सएप अपना यूपीआई पेमेंट जब चालू किया तो उनको कितना समय लगा यूपीआई पेमेंट इंटरफेस को रेडी करने में। मैं जानता हूं व्हाट्सएप पेमेंट कोई बिजनेस प्लान नहीं है, राइट? तो मैं ऐसा कंपैरिजन क्यों कर रहा हूं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि व्हाट्सएप पेमेंट जो है बहुत ही वाइटल, बहुत ही क्रिटिकल होता है, है ना। यूपीआई पेमेंट जो है वहाँ पे मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस होते हैं, वहाँ पे बहुत ही छोटे-छोटे चीज़ों पे आपको ध्यान देना होता है। तो व्हाट्सएप पेमेंट लगभग एक साल में उनका सारा सेटअप जो है रेडी हो चुका था। तो उसके कंपैरिजन में अगर eehhaaa का प्लेटफॉर्म देखा जाए तो वो सिर्फ एड शो करेगी, बहुत सारे कंपनीज वहाँ पे जुड़ेगी और वो एड शो करेगी अपने यूजर्स को। तो इतना छोटा सा सेटअप रेडी करने में उन लोगों को इतना टाइम लग गया कि आज तक वो रियल एड्स को चालू ही नहीं कर पाए। उसके बाद अभी क्या कहा जा रहा है कि बहुत बड़ी-बड़ी कंपनीज जुड़ रहे हैं, तो आज तक वो कंपनी कहाँ थे, जुड़े नहीं है। तो मेरा दूसरा सवाल यह है कि जो बड़े-बड़े कंपनीज जुड़ रहे हैं उनका नाम क्या है? अगर उनका नाम आपको बता दें तो उनका प्रमोशन जो है बहुत ही आसान हो जाएगा और भी लोग इसके साथ जुड़ेंगे, है ना। लेकिन ये कोई भी बड़े कंपनी जो ये दावा कर रहे हैं कि बहुत बड़े-बड़े एडवर्टाइजर्स उन लोगों के साथ टाई अप कर रहे हैं, कोलाबोरेट कर रहे हैं, तो उनका नाम क्या है? आप नाम तो बताओ, लेकिन सब कुछ हिडन है। आप सोचो कि आपके पास कोई भी बड़े एडवर्टाइजर्स का नाम है, मुझे तो पता नहीं है। अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, या फिर कोई भी एविडेंस हो तो इंस्टाग्राम में हमको डीएम कीजिएगा। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मेरा तीसरा सवाल जो कि मेरा दूसरे सवाल से कनेक्टेड है, दोस्तों आप सोचो कि कोई भी कंपनी अपना ऐड क्यों देगी?
ताकि उनका जो प्रोडक्ट है या फिर सर्विसेज हैं उनको वो सेल कर सके, उनका सेलिंग बढ़ सके, है ना। एडवर्टाइजमेंट का मकसद ही ये होता है कि आपको उन प्रोडक्ट या सर्विस के बारे में अवेयर करना ताकि आप उसको अवेल करो या फिर उसके प्रोडक्ट को परचेज करो। तो बेसिकली देखा जाए कोई भी कंपनी एडवर्टाइजमेंट इसलिए देता है ताकि उनके प्रोडक्ट या सर्विस का प्रमोशन हो सके और उनका सेल बढ़ सके। तो ऐसे में आप सोचो कोई भी कंपनी अगर यूके बेस्ड है, कोई भी एडवर्टाइजिंग कंपनी अगर यूके बेस्ड है, उनका प्रोडक्ट और सर्विस सिर्फ यूके में अवेलेबल है, वो इंडिया में नहीं है, तो उनका जो प्रोडक्ट या सर्विस है उसका एडवर्टाइजमेंट इंडिया में आपको दिखा के उनका फायदा क्या है। तो इसका मतलब है कि इंडिया में अगर आपको एड दिखाई जा रही है तो वो इंडिया का ही प्रोडक्ट होगा, या फिर कोई भी बाहर का कंपनी ऐसा प्रोडक्ट लेके आई है जो कि इंडिया में अवेलेबल है, जो कि आप चाहो तो उसको घर बैठे अवेल कर सकते हो। कोई भी प्रोडक्ट हो, कोई भी सर्विसेज हो, उसको अवेल कर सकते हो। तो उस एड को आपको दिखाना उस एडवर्टाइजर्स के लिए बेनिफिटेड है। अगर वो एडवर्टाइजर यूके में है, उनका सारा सेटअप यूके में है, तो वो इंडिया में ऐड दिखा के उनको क्या फायदा मिलेगा? इस बात को जरा ध्यान से सोचो और अगर इसका जवाब आपके पास है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। और इंडिया में अगर आप कोई भी एडवर्टाइजमेंट देख रहे हो तो वहां पे कौन सा कंपनीज होना चाहिए? आप मान लो इंडिया का पॉपुलर मार्केटिंग कंपनीज जो हैं, हिंदुस्तान यूनिलीवर्स, आईटीसी, P&G जैसे बहुत बड़े-बड़े कंपनीज हैं, राइट। तो इन सारे कंपनी के साथ उनको टाई अप करना चाहिए। इन सारे कंपनी का जो प्रोडक्ट्स हैं या फिर सर्विसेज हैं वो यहाँ प्लेटफॉर्म में शो होना चाहिए। लेकिन कंपनी क्या कर रही है, आज तक कोई भी बड़े ब्रांड्स की नाम नहीं लिया, कौन सा ब्रांड्स के साथ वो कोलैब कर रहे हैं उनका कोई पता नहीं है, सब कुछ हिडन है। दोस्तों मेरा आखिरी और चौथा सवाल, आप सभी जानते हैं कि ये कंपनी जो है jaa lifestyle वो यूके बेस्ड है, राइट, और इनका जो बिजनेस है वो वर्ल्ड वाइड चल रहा है। बहुत सारे मेंबर्स इनके साथ जुड़ रहे हैं और ऑलरेडी जुड़ भी चुके हैं, है ना। तो ऐसे में इनका जो वेबसाइट में ट्रैफिक है वो 90% से ज़्यादा इंडिया से क्यों है? इसका जवाब अगर आपके पास है तो आप ज़रूर हमको बताना। ये तो मेरे सोच से बाहर है। आप बहुत ही इंटेलिजेंट हो, आप बहुत ही जानकार हो, तो मेरे भाई मेरे दोस्त कमेंट बॉक्स में गालियां ना बकते हुए इन सारे सवालों का जवाब अगर आपके पास है तो ज़रूर से हमको वो जवाब आप दे डालो। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं jaa lifestyle को फेक भी नहीं कहा और jaa lifestyle को रियल भी नहीं कहा। मैंने सिर्फ jaa lifestyle के ऊपर कुछ सवाल खड़ा किया। अगर इसका जवाब आपके पास है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। गालियां बकने से कंपनी रियल है ये प्रूफ नहीं हो जाती है, ठीक है। और अगर जवाब इसका आपके पास नहीं है तो इन सवालों पे आप थोड़ा सा गौर कीजिए और इस पे आप रिसर्च कीजिए, और जवाब अगर आपको मिल जाता है तो मेरे भाई मेरे दोस्त वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है वहाँ पे कमेंट कीजिए, या फिर इंस्टाग्राम का लिंक तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल ही जाएगा, वहां से उठा के फट से इंस्टाग्राम में जाकर हमको डीएम कीजिए, हम आपसे ज़रूर इसके बारे में बातचीत करना चाहेंगे। तो खैर, जो मेरे दोस्त इस चैनल पर नए हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। और दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा है तो शेयर कीजिए इस वीडियो को, एक लाइक ज़रूर से कीजिए और ऐसे ही बने रखें अपने साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।